Hello everyone, welcome to SK tutorial. आज के इस एपिसोड में मैं बात करने जा रहा हूं नेशनल फर्टिलाइजर्स लिमिटेड में जो मैनेजमेंट ट्रेनिंग के पोस्ट के लिए नोटिफिकेशंस आई हुई थी, इसके तरफ से लेटेस्ट अपडेट आ रहे हैं। इनके ऑफिशियल वेबसाइट पर लेटेस्ट मार्क्स अपलोड की गई है सभी कैंडिडेट का। आप सभी को पता है NFL MT examinations जो है टेंथ और इलेवेंथ अगस्त को हुए थे और ठीक दो दिन बाद ही आप सभी को आंसर की भी मिल गया था और आंसर की मिलने के साथ साथ ही आपको आंसर की को चैलेंज करने का भी मौका दिया गया था कि अगर किसी कैंडिडेट को लगता है कोई भी आंसर्स जो है वो गलत हैं या फिर उसमें कुछ सुधार होनी चाहिए तो आप लोग चैलेंज कर सकते हैं। तो बहुत सारे कैंडिडेट ने चैलेंज किया भी और एनएफएल ने इस चीज़ों को एक्सेप्ट भी किया कि कुछ क्वेश्चंस हाँ एग्जामिनेशंस में गलत आ गए थे। तो ये तो स्टूडेंट की गलती नहीं थी, इसीलिए सभी कैंडिडेट को एक्स्ट्रा मार्क्स भी दिया गया है। अब आपको एक्स्ट्रा मार्क्स कितने मिले हैं इसको चेक करने के लिए आप लोग सिंपल में एनएफएल के ऑफिशियल वेबसाइट पे विजिट कर सकते हैं और वहां पर अपना यूजर आईडी पासवर्ड को डाल करके देख सकते हैं आपको कितना एक्स्ट्रा मार्क्स मिला है। साथ ही साथ एक्स्ट्रा मार्क्स मिलने के बाद आपको कितने मार्क्स स्कोर हो रहे हैं, इस चीजों को देखने के बाद आप सभी लोग बेसिकली बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं हमारे पिछले यूट्यूब वीडियोस के कमेंट सेक्शंस में कि सर मेरे 111 मार्क्स आ रहे हैं, मेरे अ, 105 मार्क्स आ रहे हैं, सर मुझे 95 मार्क्स आ रहे हैं, क्या मुझे इंटरव्यू का प्रिपरेशन शुरू कर देनी चाहिए? तो इसका कोई स्ट्रेट फॉरवर्ड आंसर नहीं हो सकता है। और अगर मैं डायरेक्टली बोल दूं हाँ आपको प्रिपरेशन शुरू कर देनी चाहिए, तो अल्टीमेटली डायरेक्टली अगर ये मैं बोलता हूं तो कहीं ना कहीं आप लोग सोच सकते हैं कि हो सकता है आप लोगों को ऐसा लग सकता है किसी कैंडिडेट को कि सर बैच में जुड़ने के लिए या अपना कोर्स को बेचने के लिए ऐसा कह रहे होंगे। लेकिन दोस्तों आज basically decisions total up to you रहेगा। मैं फैक्चुअल डेटा के बारे में बातें करूंगा ताकि आप लोग क्लियरिटी के साथ डिसीजन ले सकें कि आपको इंटरव्यू का प्रिपरेशन शुरू करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। तो दोस्तों इस वीडियो में पूरा लास्ट तक बने रहिएगा। अगर आप लोग SK tutorial यूट्यूब चैनल पे पहली बार विजिट किए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए फॉर मोर वीडियोस के नोटिफिकेशंस को पाने के लिए। साथ ही साथ अगर आपको ये वीडियोस पसंद आता है तो इस वीडियोस को शेयर कर सकते हैं अपने फ्रेंड के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस सफर की। दोस्तों अगर मैं बात करूं यहां पर interview process के बारे में, तो एनएफएल के ऑलरेडी हमारे पिछले बैच के भी कैंडिडेट ने इस एग्जामिनेशन को दिया है। साथ ही साथ हमारे एक फ्रेंड हैं जो कि एनएफएल में अभी जॉब कर रहे हैं, तो मुझे एनएफएल के बारे में इंटरनल भी चीजें, recruitment process के बारे में थोड़ा बहुत अच्छे से ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन पता रहती है। अब बात करते हैं यहां पर जो है चीजें कि एनएफएल, अ, जो इंटरव्यू का जो डेट रिलीज करती है और, अ, इंटरव्यू का डेट आपको ईमेल आता है और इंटरव्यू जिस डेट में होते हैं इसके बीच में बहुत ज्यादा टाइम का गैपिंग नहीं रहता है। ये आपका वन वीक से वन वीक या टेन डेज का गैप रहता है, इससे ज्यादा का नहीं रहता है। मान के चलिए अगर आपका दूसरा सिटी में, अ, इंटरव्यू है तो आपको ट्रैवलिंग भी करनी होती है, तो कुल मिलाकर के आपके पास समय कम रहता है इंटरव्यू का प्रिपरेशंस करने के लिए। अब बात कर लेते हैं कि आपको प्रिपरेशन स्टार्ट करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। दोस्तों सबसे पहले कुछ फैक्चुअल इंफॉर्मेशंस को ध्यान में देख लेते हैं हम लोग, जो कि हमने यहाँ पर लिख करके रखा है आप सभी के लिए, ताकि मैं आप सभी को अच्छे से गाइड कर सकूं। जैसा कि आप लोग जानते हैं, इसका जो नोटिफिकेशंस रिलीज हुआ है, टोटल जो नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं 164 है, टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज है अलग अलग ब्रांच वाइज। जैसे केमिकल लैब में टोटल 56 वैकेंसीज आए हुए थे और आप सभी को पता है एक पोस्ट के लिए ये लोग पांच कैंडिडेट को बुलाते हैं, तो यानी कि 56 सीट अगर है तो 5 टाइम्स करेंगे तो 280 कैंडिडेट्स आएंगे केमिकल लैब के लिए। यानी कि आप समझ सकते हैं कि केमिकल लैब के लिए थोड़ा सा कट ऑफ भी हाई जा सकता है, सीट भी ज्यादा है, है ना, और कम भी जा सकता है। ये टोटली डिपेंड करेगा कितना नंबर ऑफ कैंडिडेट्स ने अप्लाई किया है। ये डेटा तो हम लोगों के पास नहीं होती है कि एनएफएल के लिए कितने फॉर्म भरे गए थे, है कि नहीं, तो आप लोग खुद से यहाँ पे समझ सकते हैं। मैकेनिकल के लिए जो है टोटल 18 सीट है, टोटल 18 वैकेंसीज था, तो इसका 5 टाइम्स बुलाएंगे कैंडिडेट को इंटरव्यू लेने के लिए, तो 90 कैंडिडेट जाएंगे मैकेनिकल से इंटरव्यू देने के लिए। इलेक्ट्रिकल में 21 बेसिकली सीट था, तो इसमें से 105 कैंडिडेट्स को इंटरव्यू लेने के लिए बुलाए जाएंगे, ठीक है, that means interview देने के लिए। आगे बढ़ते हैं, इंस्ट्रूमेंटेशन में टोटल 17 पोस्ट के लिए वैकेंसीज है, तो इसका 5 टाइम्स 85 कैंडिडेट जाएंगे इंस्ट्रूमेंटेशन के। केमिकल लैब का अगर मैं बात करूं तो 12 है, केमिकल इंजीनियरिंग कह सकते हैं, 12 है, तो इससे 60 कैंडिडेट को बुलाए जाएंगे। फायर एंड सेफ्टी में 5 ही सीट है, तो इसके 5 टाइम्स यानी 25 कैंडिडेट्स जाएंगे इंटरव्यू देने के लिए। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का अगर मैं बात करूं तो यहां पर 5 वैकेंसीज है, इसके 5 टाइम्स कैंडिडेट को बुलाएंगे यानी 25 कैंडिडेट्स है। मटेरियल्स का अगर मैं बात करूं तो 11 वैकेंसीज है और 55 कैंडिडेट को बुलाए जाएंगे इंटरव्यू के लिए। एचआर के लिए 16 पोस्ट के लिए वैकेंसीज है, तो इसके 5 टाइम्स यानी कि 80 कैंडिडेट्स को बुलाए जाएंगे इंटरव्यू देने के लिए। अब देखिए दोस्तों, टोटल जो है इस तरह से सभी ब्रांच के अगर पोस्ट वाइज वैकेंसीज को ऐड कर दें तो टोटल हो जाता है 164 वैकेंसीज है, और इसका 5 टाइम्स अगर कर दें तो 820 कैंडिडेट जो जाएंगे वो 820 कैंडिडेट जाएंगे इंटरव्यू को देने के लिए। तो यानी कि कॉम्पिटिशन आपका यहां पर भी है नेक्स्ट लेवल का, इसको भी आप लाइटली नहीं ले सकते हैं। अगर इंटरव्यू का कॉल आता है तो इसमें भी आपको बहुत सिस्टमेटिक वे में अच्छे से बेसिकली प्रिपरेशंस करके जानी चाहिए। अब थोड़ा सा बात कर लेते हैं कि इसमें इंटरव्यू कैसे होते हैं। इन जनरल आप लोगों को एक ब्रीफ आइडिया मैं दे देता हूं। देखिए दोस्तों, इंटरव्यू जो होते हैं बेसिकली ये आपका टेक्निकल के साथ साथ नॉन टेक्निकल पार्ट दोनों पर फोकस किया जाता है। देखिए, आप मैनेजमेंट ट्रेनिंग के पोस्ट के लिए इंटरव्यू को देने के लिए जा रहे हैं तो आप लोग इस चीज के लिए तैयार रहिए कि आप मार्केटिंग में भी काम करेंगे, आप टेक्निकल सेक्टर में भी काम करेंगे, आप अलग-अलग कुछ भी चीज कर सकते हैं, आपको कुछ भी कामें मिल सकती है। हाँ ठीक है, कुछ दिनों के बाद आप काम करेंगे, प्रमोशंस होगा तो फिर आपको स्पेशली किसी पर्टिकुलर काम में बेसिकली इन्वॉल्व कर दिया जाएगा, लेकिन स्टार्टिंग में मैनेजमेंट ट्रेनिंग है, आप मैनेज करना है आपको हर एक चीजों को, कुछ भी चीजों को, समझ रहे बात को, इस वजह से। लेकिन अगर आप इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग कैंडिडेट हैं तो आपसे इलेक्ट्रिकल ब्रांच से रिलेटेड क्वेश्चंस भी वो इंटरव्यू में पूछते हैं और वो भी अच्छा से पूछते हैं। ऐसे तो इन जनरल आप सभी को डरने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आपका टेक्निकल अच्छा है, इस वजह से आपने कट ऑफ को क्रॉस किया है। तो बहुत ज्यादा स्पेशल टेक्निकल का प्रिपरेशंस करने की जरूरत नहीं है। प्रिपरेशंस आपको बहुत ज्यादा अच्छे से प्रिपरेशंस करने की जरूरत होती है नॉन टेक्निकल सेक्शंस को, नॉन टेक्निकल क्वेश्चंस को, जैसे कि इंटरव्यू के कुछ फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस हैं, जैसे कि why you want to join NFL, NFL को आप क्यों ज्वाइन करना चाहते हैं, आप दूसरे पीएसयूज में क्यों नहीं ट्राई करते हैं, बहुत सारे क्वेश्चंस रहते हैं इस तरह के। एनएफएल में मैनेजमेंट ट्रेनिंग के रोल को समझाइए, आपको क्या-क्या काम करना पड़ सकता है, ये सभी चीजों के बारे में ब्रीफ में वो पूछते हैं। अगर आपको पता है तो अच्छी बात है, नहीं है पता तो वो भी बहुत ज्यादा इशू नहीं बनाते हैं इस चीजों को लेकर के। लेकिन वो इस चीज को जरूर गौर करते हैं कि आपको जिस क्वेश्चन का आंसर नहीं आता है उसको आप किस तरह से हम्बलनेस के साथ अच्छे से उनके सामने में, अम, अपने रिस्पॉन्स को रिप्रेजेंट करते हैं। इन सभी चीजों को मैं प्रॉपर वे में गाइड कर रहा हूं अपने इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम में। अगर आप लोग अच्छे से इंटरव्यू का प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आप लोग जुड़ सकते हैं हमारे साथ SK TUTORIAL ऐप पर। देखिए, इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम जो है ये किसी पर्टिकुलर बैच वाले कैंडिडेट के लिए नहीं है। आप किसी भी बैच से हों, किसी भी पोस्ट के लिए अप्लाई किए हों NFL MT के लिए, तो आप लोग जो है सिंपल में हमारे इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम में जुड़ सकते हैं। इसमें पहले आपको वन टू वन सभी चीजों को गाइड किया जाएगा कि कैसे आपको इंट्रोडक्शंस देनी है, कैसे आपको बेसिकली फॉर्मेटिंग रखनी है, क्या ड्रेसिंग सेंस होना चाहिए, क्या बोलने का लैंग्वेज होना चाहिए, किन चीजों को बताना चाहिए, किन चीजों को नहीं बताना चाहिए, इन सभी चीजों को पहले अच्छे से मैं बताता हूं। इसके बाद सब क्लासेस आप सभी को इंटरव्यू गाइडेंस से रिलेटेड प्रोवाइड करने के बाद आप सभी के मॉक इंटरव्यू का बेसिकली ऑर्गेनाइज करने वाला हूं पूरा अच्छे से, मैं और हमारी टीम। तो उसमें आप सभी के टेक्निकल और नॉन टेक्निकल दोनों साइड के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। टेक्निकल का कोई स्पेशल मैं प्रिपरेशंस, इंटरव्यू में प्रिपरेशंस नहीं करवाने वाला हूं। आप सभी को क्लियरली के, क्लियरी, क्लियरिटी के साथ यहां पर मैं बता देना चाहता हूं कि आप लोगों को बेसिकली इंटरव्यू के लिए प्रिपरेशंस मैं करवाने वाला हूं। जो भी, अ, डाउट होंगे, क्वेश्चंस होंगे, कंफ्यूजन्स होंगे, वो मुझसे डायरेक्टली आप लोग पूछ सकते हैं। आप सभी को पता है हमारे इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम में जुड़ने के लिए सिंपल में गूगल प्ले स्टोर से SK TUTORIAL ऐप को डाउनलोड करना है अपने फोन में, और, अ, ऐप में लॉगिन होने के बाद NFL MT interview, अ, की तैयारी कैसे करें इसका एक बैच है, उसमें इनरोलमेंट ले सकते हैं।
अगर आप लोग ऐप को डाउनलोड नहीं करना चाहते हैं तो सिंपल में गूगल पे S K tutorial dot O R G पे विजिट करके हमारे बैच में इनरोलमेंट ले सकते हैं। उम्मीद करते हैं सभी चीजें समझ में आ गई होगी। अधिक जानकारी के लिए आप लोग हमारे एडमिशन हेल्पलाइन नंबर पे कॉल करके जानकारी ले सकते हैं। दोस्तों अब यहाँ पर बात करते हैं कि इंटरव्यू जो होता है इसमें चूंकि आप लोग जानते हैं कि कंपटीशन यहाँ पर भी है कि एक पोस्ट के लिए पांच कैंडिडेट को वो बुलाएंगे और पांच कैंडिडेट में से जो सबसे ज़्यादा बेस्ट लगेगा, अ, एनएफएल के इंटरव्यूअर्स को, वो उनको सेलेक्ट करेंगे। ये बात सच है, तो इस चीज़ों का ध्यान रखिएगा दोस्तों। तो बेसिकली कंपटीशन है और इस चीज़ों का बेसिकली आप लोगों को ध्यान रखना है। तो I hope ये सभी चीज़ों को समझ गए होंगे। प्रिपरेशन शुरू करनी है या नहीं करनी है इसका फाइनल कंक्लूजन जो है मैं कुछ नहीं दे सकता, आप लोग खुद से डिसीजन लीजिए आपके मार्क्स कितना आ रहे हैं, ठीक है। मैं फिर भी अगर आप रफ करके रफली पूछना चाहते हैं तो मैं यही रिकमेंड करूंगा, अगर आपका बेसिकली क्योंकि देखिए ये कट ऑफ वगैरह सब जो है ना अलग अलग पोस्ट अलग अलग ब्रांच वाइज अलग अलग हो सकते हैं, इसीलिए कुछ भी चीज़ों को मैं स्पेशली बोलने से बचना चाहता हूं, ठीक है दोस्तों। तो आप लोग जो है अपने अकॉर्डिंगली इसको सोच करके, अ, डिसीजंस ले सकते हैं। लेकिन टाइम बहुत कम रहता है इंटरव्यू के का डेट आने के बाद, यानी कि एक सप्ताह से दस दिन ही रहता है, तो वो ऐसे सफिशियंट होता है इंटरव्यू का प्रिपरेशन करने के लिए। लेकिन अगर आपने कभी इंटरव्यू नहीं दिया है, है ना, तो आपको प्रैक्टिस करने के लिए समय चाहिए, आपको सारे बातों को समझने के लिए समय चाहिए, है ना। तो इसलिए आपको जो है बेसिकली, अ, अर्ली स्टार्ट कर देनी चाहिए अपना इंटरव्यू का प्रिपरेशन, अगर आपके मार्क्स अच्छे हैं तो, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं सभी चीजें समझ में आ गई होगी। किसी भी तरह का डाउट है, क्वेश्चन है, कंफ्यूजन है तो आप लोग डेफिनेटली इस वीडियोस के कमेंट सेक्शंस में लिख करके पूछ सकते हैं। तो इसी विचार के साथ रखते हैं आज के इस एपिसोड में बस इतना ही। मिलेंगे बहुत जल्द ही अगले एपिसोड में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।